सिंपल है जो कैसे बनाओगे या तो आप उसमें इसकी मदद ले लो सेंसिबल की मदद ले लो ठीक है या तो आप इसमें सेंसिबल की मदद ले लो या तो अपने हिसाब से बना दो तो अभी यह जो मैंने सिंपल हैज दी है टेलिग्राम पर लोगों को कि आप इसको अगले सब्सक्राइब आप लोग इसमें देख रहे हो एकदम बेसिक से बता रहा हूं समझेगा फिर इसमें जिसका बीज मीच में होगा पहले एक पूरा एक्स्प्लें करने दीजे पहले स्टेटिकली करूंगा फिर मैं डायनमिकली करूंगा इसको होता क्या है जब आप एक सिंपल हेज बनाते हो माली जी कोई आपने सो रुपए का और उसको पचास रुपए दो तीन सो पॉइंट दूर है कर दिया तो आपका ज छला जाए लेकिन loss और जो आपका इसमें profit है वह आपका fix हो जाता है कि के आपको इससे यादा profit नहीं हो सकता और इससे यादा loss नहीं हो सकता फिक्स हो जाता है कि पाल्यवादि अ recognition अपने ऊपर की तरफ का त्रेड लिया है सैर् और आप के अपावजिट निफिर का की ट्र आपने की पोजिशन बनाई है अप्ट्रेंड को आपने ध्याम में रखके पोजिशन नीचे आ गया चंद्रयान क्रेस हो गया है वाली क्रेस हो गया है तो आपने मोटे-मोटे-मोटे यह ग्रीन वाल था दो चुहे थे मोटे-मोटे-मोटे-मोटे अशा तो यह देखिए तो चंद्रियान माली आपको यहाँ पे डिफाल्टर हो गया तो अगर नीचे आगया तो आपको इससे ज्यादा लास नहीं होना है मालने वर आप अभी मैं वह भी बता दूंगा कि इसमें भी आप अपने इस लास को भी कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हो इस लास को भी कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हों वह भी बता दूँगा कि यह भी नहीं होने पाया है पस पोजिशन सेल कर दी उस साथ करना क्या चाहते हो जिन्दगी तो यह चीज है तो मोहिजी इसमें क्या करेंगे मौहिजी हमारे जो हैं वह इसमें कुछ नीचे उपर का बाइस एल कर देंगे जो भी है नीचे उपर का इसमें बाई सेल कर देंगे बट वो नहीं करना है अब देखिए अब आपने ये पोजिशन बना दी कत्ति सगस्त की इसमें ये सेंसिपूल जो है इस्टेटिकली कैल्कुलेट कर रहा है कि भीया आपका इसमें 4,668 का प्रॉफिट है 4,500 का 2,500 का आपका इसमें लास है अब आएए इसको थोड़ा सा उपर नीचे करके देखते हैं कि इस्टेटिकली जो आपका ये काम करेगा ये कैसे चलेगा अब देखिए हाँ पर लिखा है SD डाइनमिक ये देखिए SD डाइनमिक लिखा है फिक्स्ट SD डाइनमिक SD इसलिए मैंने इसको डाइनमिक करके रखता है और कोई इसमें बात नहीं है ओपन इंट्रेस्ट तो ये सब आपको यहाँ पे चार्ट पे बैक्राउंड पे आपको दिखा रहा ओपन इंट्रेस्ट ये सब आपको दिखा रहा है कहां कहां कितना ओपन इंट्रेस्ट है अभी की मार्केट की इसाब से देखिए 19400 पे और 19500 पे गजब का ओपन इंट्रेस्ट बनके रख़ा है आज के दिम में और मार्केट हो गया क्लोज़ अब देखिए अब आपने यह पोजिशन ले लिए अब मार्केट को 500 पॉइंट आगे और 500 पॉइंट पीछे करते हैं मंडी तक देश्चा मार्केट को 500 पॉइंट आगे करते हैं कि दो हजार 833 रुपया आपका पड़ा हुआ क्योंकि अगर यह 500 पॉइंट नीचे जाएगा ना अगर यह 500 पॉइंट नीचे आगा तो यह सी आपका भूम मार देगा कि जो सी आपने बेचा सी क्यों बेचते कोई बताए सी क्यों बेचते कि मोई जी यू को चोड़े कि मार्केट नीचा तब हां अगर ثी बेजतें मार्केट उपसाइड में जा रहे हैं अर चया और मार्केट यह ुपर जाएगा तो मोहीज क्या करते हैं पॉद बेचते हैं और हम लिग कॉल खरीते हैं सिंपल अब देखिएगा 500 नीचा आगा तो यह भूम मार जाएगा बहुत बड़ा भूम मार जाएगा तो यह आपको लास होने नहीं देगा अगर हमने इसको बेज़े ही 37 रुपय पर यह तो कितना बूम मारेगा 37 रुपय तो मारेगा यह बढ़ जाएगा इससे आप कल्कुलेट करके बताओ कितना बूम मारेगा उननी से आड़ छैसो से मार्केट चला गया कितना 500 पॉइंट तो 500 रुपय और जोड़ जाएगा जितने भी जुड़े 500 का अधा जोड़ दो 500 का 1 by 4 जोड़ दो 200 पॉइंट जुड़े तो ऐसा नहीं है ना कि 37 रुपय पर बेचा है इसको तो हम इसको जीरो तो होगई नहीं है यह बढ़ जाएगा ठीक सुझ में जाएगा कि अब देखिए अब दोने कंडिशन लगा कि अब मार्केट मुझे लगा कि अगले आपके मैं आपको दिखाना चाहरा हूं आपका प्रॉफिट और आपका लॉस लॉक कैसे है अब मार्केट अभी माल लीजिए चला है नाइंटेज थाजन फाइव हंडिट के आसपा चल है तो पांसो पॉइंट अगर हम इसको बढ़ा देते हैं उननीस है यार पांसो है ना बीसे आर कर दिए आपने अब देखिए आपका लॉस प्रॉफिट भी फिक्स है फोर ट्रिपल सिक्स और यह फोर ट्रिपल सिक्स इसमें आप इसमें बाई माइनस सेलिंग में सुरच्चित हो अब मालिज आपकी कोई कॉई काल या कोई पूट पॉजिशन आपकी यहां पे सिंगल पड़ी होती निगेटिव अगर पड़ी होती तो यह तो बहुत उपर ज्यादा चला या तो बहुत ज्यादा नीचे चला जाता ति तो बहुत जादा उपर या था या बहुत जादा तो एक स्थित में अगर है आपकी मार्केट में चला गया तो आपको अच्छा profit हो रहा कट एक स्थित में अच्छी आ याई जब आपके आपकεις तो आपके अपोजिट चला गया तो ज्यादा लॉस दिखाएगा तो यह इसी लिए पोजिशन बनाई आती है और यह इसी को अगर जैसे आपने पांच लॉट में कर दिया यह पांच लॉट में कर दिया तो आपका अच्छा खासा यहां पर एक स्रिवाट रिश्यू निकलता है सर अच्छा खासा रिश्क रिवाट रिश्यू निकलता है तो निसको एक लॉट में कर दिये ठीक है अब यहां पर जो यह कैलकुलेशन हो रही है यह वाली जो कैलकुलेशन है मेरे मित्र यह स्टैटिक कल्कुलेशन स्टी एटी आईए सी सी ए ल सी यू ल ए टी आई ओ यह है आपकी स्टैटिक कल्कुलेशन क्यों है यह क्योंकि आपने यहां पर सेम वीक इक्सपायरी लिया है यह लिए आप यह स्टैटिक कल्कुलेशन है अब देखिए सेंसिबूल या आप्स्ट्रा जैसे जो प्लेट फॉर्म है वह आपको गड़बडाते कैसे अब इसी को आप कैलेंडर बना लो या थोड़ा सा नेक्स वीक की स्प्रेड बना लो फ अब इसी 31 अगस्त को आप कर दो साथ सितंबर अब यह गड़बड हो गया अब इसको भी रिसेट कर दीजे और इसको भी डेट को भी रिसेट कर दीजे अब यह हो गया गड़बड क्यों हो गया इटे साथ बनाएंगे तो सब्सक्राइब कर दादें स्टैकिक नेमिक इसको सिंथाटिक फ्यूचर काते हैं उसको सिंथाटिक फ्यूचर काते हैं ठीक अ सार् जी तो उसको सिंथाटिक फ्यूचर करतें अब देखिए अब यह क्या कर रहा है अभी इसको कैल्कुलेट नहीं कर पा रहा है पहले option को है साथ सितंबर से क्ल्कुलेट कर रहा है तो जब आपने उसको अलग अलग दिसाय दे दी कि यह वाली यह वाली इस्ट हो गई और यह वाली वेस्ट हो गई अभी तक तो दोनों इस्ट इस्ट था क्योंकि सेम इक्सपार अभी वेस्ट हो गई अब यहां पर यह कंफ्यूज हो गया आप्षन का behavior क्या कहता है इसमें intrinsic value वरभर के है तो यतने restoring है और OTIM है पूरी तरीके से जूट है परमसत्य मतलब क्या इसमें intrinsic value भर-भर के है तो ये future की तरह थोड़ा से आपका काम करता है और अंदर चले हैं तो और बढ़िया से future की तरह OTIM जो है, इसमें time decay लगता है क्योंकि theta decay गल जाता है तो इसलिए जूट है ATM जो है, अर्धसत्य है अर्धसत्य इसलिए है ये क्योंकि इसमें intrinsic value और time value दोनों है इसलिए अर्धसत्य है ठीक है जाब यह चीज हो गई अब अगर आप यहां से calculate करो अगर माल लीजे निफ्टी 200 रुपए उपर चली गई आपके movement की तरफ चली गई निफ्टी 200 रुपए उपर तो यह 200 रुपए जाएगी तो माल लेजे 100 रुपए ही यह बढ़ा सपोस्थ यह 100 रुपए बढ़ गया तो 194 का कित्ता हो गया 194 का हो गया 194 चली 200 रुपए यह रख लीजे और यह कितना हो जाएगा यह कितना हो जाएगा सर बोले कोई यह कितना हो जाएगा कोई नहीं बताएगा गटेगा या बढ़ेगा अवाज जा रही है आवाज जा रही है आवाज नहीं हारी क्या आरी है तो बताएगे ना इसका यह थे बढ़े गया तो 100 रुपए बढ़े गया सो रुप्या प्लस हो गया यह यह आपने बेचा है इसका दाम कित्ता होगा निए भी लगई पचास में बढ़ जाएगा कैसे बढ़ आएगा आपने कॉल बेचा है और मार्केट ऊपर चला गया डाउन हो जाएगा अरे लो अब मैंने बोल यह गलत हो तहीं तो सही हो गाई इसलिए कहता हो ना सरकी सीखिए मैं इसलिए हेजिंग का सब्जेक्ट नहीं गौर मेडम गई गौर मेडम गई गौर मेडम गौर मेडम अधिके सारा सननाटा हो गया कैसे ट्रेडिंग करोगे सर आप लो मतलब इतना नहीं मालूम पर जाएगा नहीं तो बढ़ जाएगा नहीं सो रूपया नहीं बढ़ेगा अगर मार्केट दो रूपया उपर चला गया तो उन्नीस हैर चार्सुपचास रूपया चली माल लेते हैं यह चौरानमे से पंचान में हो गया सर चलो यह माल लेते हैं इसका क्या होगा यह बताओ यह बढ़ेगा ना सर कॉल है को मार्केट उपल जागे पिए भी बढ़ेगा ना सर से लर्या चाहिए इसको बेचे हैं सरी वह बेचे टीक है लिकिन वगर तो मार्केट अगर उसके नीचे है तो ज्यादा नहीं बढ़ेगा वह वह हवाई रहेगा अगर नीचे जाता तो यह प्रोफिट देगा लेकिन अगर मार्केट अगर बढ़ जाएगा तो यह लोस में आ जाएगा अभी आपनों को बहुत कुछ सीखना बागती है देखिए मैं आपनों को सिंपल सिंपल बता है चौरान में वाला माल लेजिए 150 रुपए हो ठीक है सपोस्थ है अब एक आदनी ने कहा है एक किसी सजन ने बुला एक सो चौरान में रुपए नहीं जाएगा चलो 150 रुपए चला यह कॉल आपकी घटेगी माइनस होगी है अगर वह आज के आज होता है तो नहीं होगा अगर वह दो त्रीन दिन के बाद होता है तो गड़े गटेगा यह साथ सितंबर का उसी पराराओं साब यह साथ सितंबर की इकस्पाइरी है तो यह इस इस पीड से नहीं घटेगी लेकिन यह 31 अगस्थ का इकस्पाइरी यह उस स्पीड से बढ़ेगी ठीक है यह अंतर आएगा तो इसलिए यह आपको सुरच्छित रखेगा तो यह वाल इसकी बात नहीं है क्योंकि इकस्पाइरी दोनों की अलग अलग है समझ रहे हैं बात को इकस्पाइरी जो है वो दोनों लोगों की अलग अलग है इसलिए तो यहां पर आपके आप्शन के ब्येवियर को देखना पड़ेगा कि अब देखिए माल लीजे मार्केट 200 डाउन हो गया मार्केट 200 डाउन हो गया तो जाहिर सी बाते चौराव में वाला घड़े आएगा घड़े आएगा कि नहीं आप अब कर दो जाएगा और उननी से आड़ छेसों का भी जाता है इसका भी डांड हो लेकितना पास्त कर नहीं होगा तो अंगा तो तरहाँ है तो तो लिए आप इसीन स्वेंख शीत रहोगी ठीक है तो option के इस behavior को थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए इसलिए मैं कहता हूँ कि बड़ी-बड़ी hedge ना बनाके देखिए वो hedge मत बनाईए जो आप control नहीं कर सकते वो hedge कभी मत बनाईए जो आप control नहीं कर सकते वही hedge बनाईए जो आप control कर सकते हो with minimum adjustment और with no adjustment मैं बहुत simple simple hedge में मैं काम करता हूँ जो मैं बहुत ही simple hedge में काम करता हूँ क्योंकि मुझे पता रहाता है किस level पे क्या करना है जो जादा simplified में काम करता हूँ है क्योंकि कभी-कभी ऐसा structure बन के market का सामने आया ते ना उस time थोड़ा सा यह दिमाग लगाना बहुत जादा मुश्किल हो जाता है कि अब इसमें adjustment क्याड़ा और आप किसी भी hedge में अगर इस plane hedge को छोड़के यह spread कह लीजे hedge कह लीजे एक को buy कर लिया दूसरे को sell कर लिया इस plane hedge को छोड़के आप कोई भी hedge बनाओगे चाहें वो data neutral हो या कुछ भी हो उसमें आपको adjustment करनी करनी पड़े इसलिए आपने देखा होगा मेरे channel पे मैं आपको हमेशा एक ऐसी hedge बनाता हूँ जिसका मैंने एक side neutral करके रखा हो मैं एक side इसलिए neutral कर देता हूँ एक side पर मैं सेफ हूँ जैसे अभी market उपर जा रहा है अभी जो है market आपका उपर की तरफ जा रहा है आज के दिन में तो मैं नीचे के put side को मैं सेफ कर दूगा कि put के side नीचे अगर market जाएगा तो मुझे उसमें लास नहीं होगा या दो हजार चार है आर का लास ऐसा नहीं जीरो हो जाएगा बड़ दो हजार चार हैर का लास होगा इसलिए मैं ऐसी design करने पर मैं फोकस करता हूं जिसका एक तरफ मैं neutral कर दूँ और एक तरफ मैं open रख जैसे ऐसे market इस पर आगे चड़ेगा मेरा profit बढ़ता जाएगा अब अगर मार्केट यहाँ पर नीचे आना शुरू हुआ तो यह मुझे 100 रुपए से लास दिखाना शुरू करेगा और मैं चार्ड देखके मैं अपने लेवल निकाल लूँगा कि मुझे निकलना कहा है अब देखे आज जैसे आप नों को मैंने बोला तो निकल जाएए इसलिए मैं बोलता हूं हेज हमेशा simple बनाईए जब तक simple चीजों पर नहीं जाएंगे तब तक आपको profit नहीं हो सकता है इसको बनाईए अपने system पर बनाईए copy किताब पर लिखिए कि 31 अगस्त का buy कर लिया 31 अगस्त का sale कर लिया या इसमें से कोई एक और है September वाली पना लिजा और note कीजिए अपने copy पर लिखना शुरू कीजिए कि market अगर 200 point उपर गया तो इसका क्या होगा और इसका क्या होगा और market अगर 200 point नीचे गया तो इसका क्या होगा इसका क्या होगा जब तक यह बुद्धी नहीं लगाएंगे तब तक market में पैसे निकालना बड़ा मुश्किल है इतनी आसानी से market पैसे नहीं देगा गुरू जी जितनी आसानी से आप समझ रहे हो कि आप गय बार्टी लेकर भर के दे दिया कब भी नहीं never never sir never इस हेज में आप बैठ के सांती से पकड़ सकते हो market को बहुत सिंपली बैठ के आप पकड़ सकते हो ज्यादा आपकी इसमें दिमाग लगाने के लिए निफ्टी में मैंने आज आप लोग को बोला है कि वह याद दोसों को उपर अगर एक घंटे को उपर sustain कर गई तो इसमें दूर का option बना लेंगे अब देखिए जो लोग आज नहीं बना पाये हैं जो रोग कल का बाफ कर लाग review के राकितर देख लिएगा वह हैं यूट्यूब पर पढ़ा है पोजिशनल यह पोजिशनल आक्षण ये वला येवाला पढ़ा देख लीजेगा कि और हजमे सेला है वास्तों ये के बारे में सीखना है देखिए मैं आपको दे देथा हूं कि का लिए कि कहां पिदिया था कि कि ओ कि यहीं पुभी आता मैंने कि अगर अगर वास्तों में का बड़ी इंकम जनरेट करना चाहते हो आपके पास लाग 1.500000 रुपए हैं और अगर आप उसको डिप्लॉय करना चाहते हो तो एक वीडियो आप यह देखिए शेयर कापी टेलीग्राम में पूट कर दे रहा हूं एक वीडियो आप लोग यह देखे चाहिए और एक वीडियो यह देखिए लिटरली बता आपको इससे कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा और जितना आप अपने फैमिली के लिए सीरियस होते हो जितना आप अपने हर किसी काम के लिए सीरियस होते हो उससे कहीं ज्यादा सीरियस होना पड़ेगा इस्टॉक मार्केट में तब जाके आपका काम बनेगा अगर आप सब्सक्राइब 2 दोनों पार्ट को आप 4 बार देखो गहें दो बार इसको तब ही आपके समझ में आना शुरू में अलाऊ अजिया थे इतना आशान नहीं है मार्केट से फैसा निकलना साब इतना आप लोग समस्ते हो कि मैं कि सिसे एक जोएन करके तोप हो जाओंगा नेबर आपको लगातार अपने पर काम करना पड़ेगा लगातार मैं करता हूं कि मैं करता हूं आपको तीन बजे भी लेवल देता हूं में रात में मैं आपको दे नत दे रहा हूं मैं आपको कि भी या इनी इनिस टोक को देखो तब जा करें कि सब्सक्रीणर देखना किसी ने देखा है कि तैक और उसके बाद यह स्क्रीणर दे दो इस देतो एक बार मैंने एसी टेखेख़प 치नल पे पीछे ऊई स्कैनर एंसर दिया था टेली पैटटी का बलास्ट में कई दिया नख लगा करेख ने लोह का आज तक मेरे पास मैसेज आया कि नहीं सर लोन दीया था खराब चलता है अच्छा चलता है आपने कूडा बना के दे दिया किसने एक बार बोला किसी ने नहीं बोला मुझे पता है न कोई नहीं बोलेगा फ्रीकी चीजों कोई मोल नहीं है लिख के दे रहा हूं फ्रीकी चीजों का कोई मोल नहीं है साहब क्योंकि आपको हमेशा अंडर प्रेशर ही काम करने की आदत है आपको हमेशा अंडर प्रेशर ही काम करने की आदत है जब तक कोई धकी आएगा नहीं जब तक कोई कुछ बोलेगा नहीं तक आप कामी नहीं करते हूं मैं भी ऐसे था मिहता कोई धक्का ना दे जब कुछ गलत भोलेक ना दे जब तक अन्धर से अंहीं उठेगी की नहीं मुझे करना है तब तक नहीं हो पाने वाला चाहे वह आपने पढ़ाई की थी यह रिए प्लास 1 पढ़ा था चाहे लगी किया था चाहे ग्रिजूशन किया था जब तक आपने किया था और आज तक मानो या ना मानो नहीं हो सकते सफल थोड़ा सा कड़वा है लेकिन सत्य है नहीं हो सकते सफल उसका कोई अंत नहीं होता तो घुमकड़े वाला ही चलने वाला है बहुत अच्छा और सब दो हुआ है बछला इंडिकेटरबनां के दिया है । यहां तक कि कभी-kभी यह सब्सक्राइब करने लिकिन नहीं किसी ने देखा नहीं देखा नहीं देखा नहीं देखा यह आपने बोला है कि इसमें Central नहीं नहीं देता और 10 गंत बीस गंत पेसने की वहिए इयुकि राते काली ति सपेथ कर रहा हूं क्यों लुए एसे नहीं नहीं और ज़ता हुसर्ण ऐसे तो होता ही नहीं इतनी तगड़ी तगड़ी चीजे बना के दे दी यह SMC टेक्निकल दे दिया कोई फीड़बैक नहीं एक बंदा ने गोल लेक मैंने इस पर ट्रेड रिया मैं रोज लेता हूं ट्रेड मैं रोज लेता हूं इतने डिपेंडेंट हो लेकित कहीं न कहीं तो आपको इंडिपेंडेंट होना पड़ेगा होना पड़ेगा की नहीं होना पड़ेगा सर बताओ इस फ्सकर और उसी के लिए मैं ब्रभां मैं झालत हो मैं आपको बोलेंगे मैं नहीं चाहता हूं मैं आपको बोलों, मैं चाहता हूं आक मुझे बोलें, रविंदर जी मुझे बोलें की सर 19-चायर 500 का पूठले लो बढ़ीया है, उपर जाएगा, मैं ये चाहता हूं możnaManda дев इसके पीछे मेरा यह लॉजिक है करको मैं मर जाओं फिर आप किसी और को खोज़ोगे कि इस दिन करें तवेज खराब हो जाए फोन ना उठाप आओ लैप्टाप ना को फिर आप किसको खोज़ोगे आखेरें पढ़ लिके नौकरी करने लायक हुगा तो इंडिपेंडेंट हुए न तो इसमें भी इंडिपेंडेंट हो आज का ट्रेट देखो कौन बोला था आज का ट्रेट खराब था यह बहुत से लों का मैसेज आया मेरे पास नहीं बूच पाए नहीं समझ पाए कल क्लियर क्लियर आपको इंडिकेशन दे दिया था प्लूइट ट्रेट बता रहा है आखों के सामने सब कुछ चला आके धक्का खाया उपर जा रहा है जब आपको फिर आज पता लग गया कि मार्केट कल वाल देखिए मैच कर लो हुआ मैच बोलो हुआ कि नहीं मैच क्लियर इंडिकेशन था मैच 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 अब कहो कि मार्केट खतम हो गया तो बताना बहुत आसान है को बोल दे यह भी मैं सुनने कान तरस रहे मेरे सुनने के लिए और महराज किलियर सी बात है कल बेटा तुम यहीं से धक्का खाते हैं आज भी से खा सकते हो इंडिकेशन का बात कर देंगे पूट में चले आएंगे इसके ऊपर जाएगा तो बाई में चले आएंगे कॉल लेंगे सिंपल रात को तीन बज़े रात को तीन वज़े इसलिए बने डाले कि सब एरोट के खटा-खट सब लोग देख लें कि वह आज की लेवल क्या बनेंगे रात में तीन बज़े इसलिए डाला था पांच लग या रात में निक्स्ती लेवल फ़ाट तुमारो 12 एक बज़े करीब इसलिए डाला था कि लोग देख ले प्लान यूर ट्रेड ट्रेड यूर प्लान ट्रेड तो प्लान करो कि कल करना क्या है कोई नहीं करने वाला है कि से और सपोर्ट आपको कोई नीं दे सकता हिए और जो मैं रोज आके 10 सजब्स आपलों के ब्रें पर आप लोंगे सरीर पे आप लोंगे आत्मा पर दिमाग पको दिल पर आप लोग ही ट्रेडिंग पर और इसमें मेरे प्राइम मेंबर भी है जो लोग मेरे को सुन रहे हैं यह बात सबके लिए है मेरे लिए भी है मैं लेवल फॉलो करता हूं रात में देखिए दो तीन तीन चार बज़े तक क्लास चली है इनको नई टाइम दे पा रहा हूं मैं एक साहब बोले कि सर आप मेरा साड़े दस वेस कर दो तब ही मैं क्लास कर रहा था एक साहब का डेढ़ बज़े नियर बाउट वाट्सप पर मैंसे आए कि सब कुछ आ चु कर ले देखा सामने वाले को कुछ ने कुछ मैं दे दूँगा कि यह दो आदमी को निप्टा दिया दो आदमी को पकड़े क्लास कर दी कठे निम्टा दी क्लास अभी भी तीन-चार नों का बाकी है नहीं कर पा रहा हूं ताइम ही नहीं मिल पा रहा है सर कि मैं करूं उसके कोई बात संता नहीं कोई बात समगता ने कम से कम मैंने आपको लोगों को बोला है कि थोड़ा सा अनालिसिस पर धियांसर दिजाए नालिसिस पर ध्यांसर दिजाए जाह न मार्केट याद रख्ली ALL कि इतिहास को दोहराता है कि अब मार्केटने कल को दोहरा दिया आज जब या बड़ी वाली रेड है कैंडल मैं सोया नहीं था आज जब यह बड़ी रेड केंडनल भटी मुझे शेया बता चल गया कि बढ़ए बस करो करो मार्केटett होने वाला है पॉयां आव देखाना ताव यहीं स्टॉप लॉया है यहीं के नीचे काू प्लान ज़ुषिर और लिडी अगले दिन का प्लान इन ताविक्त में के act क रिभग करते श्रू कल न offer also स्बॉक्ष आपका बाइस में कहुंअाल आपका बास बोखते कल फला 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 मेल का जवाब देना है दो फला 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 प्रोजटस पे काम करना है इन तीन चीजों की अप्डेशन है मैंशमेंट को में है इस पर PPT को present करना है, इस पर report बनानी है, इस पर exercise sheet बनानी है, तो आप क्या करते हो, करते हो ना, तो ये भी boss है, ये भी boss है भाई साथ, this is the boss, boss मतलब God, जब तक इसको समझोगे नहीं तब तक promotion मिलेगा हीने, boss साल में एक बार promotion करेगा, या एक बार demotion करेगा, और ये रोज आपकी promotion कर सकता है, रोज demotion करेगा, अगर promotion नहीं करेगा तो पका है, करेगा रोज का रोज लिख के दे रहा हूं तो इस बात को समझे किसी का क्वेश्चन हो तो पूछ लीजिया आज मैं ज्यादा भावनाव में बागे लेकिन आप लोग को यह पास समझानी जरूरी है सर समझो क्योंकि यही एक ऐसी दुनिया है यही एक ऐसी विद्या की विध ग्रूप में इसका एक परसेंट भी नहीं दिया जाता है सर एक परसेंट अगर मैं आपको यहां पे 20-30 परसेंट दे रहा हूं अपनी नॉलिज के हिसाब से 20-30 परसेंट अगर मैं आपको यहां पर डिलवर कर रहा हूं आके सबेरे ग्रूप में इसका एक दो परसेंट नह इतना निचोड सकते हैं कि मैं कहता हूं अब मैं अगर दस की महनत कर रहा हूं आप फिके ना कोई कोई कोश्चन हो तो ले सकते हैं बताएं एगे अब अगर किसी की कोई क्वेरी है तो प्लीज बताएं नमस्कार सर निपक जी सब्सक्राइब जी दीपक जलांसर कल बात ही आप से फोन पे हाँ बनाए बनाए पोजिशन बनाए फारोटियम का जो आपने स्टेजी दिया है तुटी एमस के ऊपर एक घंटे का क्लोजी के तुटू सही चल्लाइज है सही जलत है कि के वह और अगर देखे कल यहां से गिरा नहीं ठीक है यह लेवल देखी आप अगर कल यहां से गिरा नहीं तो फिर यहां तिक जाएगा 45,000 तिक जाएगा है ना साब आपका और भी कोई काम था उसके लिए आप मेरे से बात कर लेना है ना दिपक जी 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 सर बात कर लोगा मैं आप से सब्सक्राइज है अब यह मीटिंग खतम हो जाती तो आपका कर लेना और किसी का कोई क्वेस्चन सब्सक्राइब और किसी का कोई क्वेस्चन दीपक कुमार जी दिनेश मग जी जीनियस कंपटीशन सेंटर कौसिक देवनात मनोज मंडल मिस्तर भी सर्सी प्रदीव गौर्ड प्रकास लालवानी साहब रतनेश मौर्या संदीव कचाने शालनी मेडम विबेक जी यूशुप साह जी इतने सारे लोग हैं किसी का भी कोई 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 सब्सक्राइब तो क्या फार ओटियम वाला स्टेशिप पर बना सकते हैं कल सर एकदम सर एकदम आज मैं इसमें रुख गया आगे मैं इसमें थोड़ा सा रुख या देखे तो से में में कोपर क्लोजिंग तो दे दिया है ना अब देखे यह रेंज का है थोड़ा सही आपके समझारियों कोई संब्सक्राइब कर दिया जाते यह रेंज आपकी पचास पॉइंट की देख रहे हैं लिए देखेगा इस समझेगा ध्यांसे यह रेंज आपकी 50 पॉइंट की ठीक है साथ जी मैं क्या सोच रहा हूं यह इसके उपर इस Reef और सुरख्षित हो जाएगा तो उस रेंज के ऊपर जैसे कंडिक क्लोस कर देगा तो बहुत हो जाएगा मालीग कंडू करता है तो कितना हो जाएगा क्दिक कोचा से बाइससे 100वी पॉइंट पकड़ देता हूं सर मरेसा तो अगर यह हो जाता है तो कल इसको पर क्लोज करें तो मैं यहां पर इसमें हभी पोजिशन के साथ में गुज जाओंगा पर रोपियम में हजार कॉइंट दूर आट्सों पॉइंट दूर यह प्लान आप अपने दिवांग में रखिए जाओं और किसी का कोई क्वेस्टन इनिफिंग कैस रिलेटेड गैस का कैस कैस में किसी का कोई कोई क्वेरी नहीं है कैसी स्टॉक में तो देख लेंगे असर बोलने हैं कि बायो कि आए इसी इसी अश्या बैंक अभी कुछ दिन पहले बताएं इसका बन जाएगा वन आबर काइम फ्रेम दोस्व दोस्व इनके उपर क्लोज दिया अगर कर इसका स्टॉप लॉस बना के स्टॉप लॉस दालके ट्रेड कर लीजेगा अब मैं इसका दे जेता हूं बाई आएसे आएसे आएसुआ बैंक अबब नो सो सब्र बीक हारं ठारट नो सब्सव घिलके एक घ्लारा डाल देता हूं मैं इन उस्चिम जूरइओ के स्टॉ के सिंगे घ्ल काइग वैजम पहलWow was भाइग को ύुरौ वार्ण तार्गेट नाइन केटी फाइब एक हजार एसे लोगे आपका तर्मेन इसमें तर्मेन इसमें पाउजन एक हजार की कॉल का मैंने पोजिशन बना इसमें अच्छी बात हैं पोजिशन सही है आपकी कि और बायो का व्डिया से अब बायो का इसें डाल दिया तो टिलिग्राम में दो एक होगिए तकि अधिए by-by-you-con at 265 अब प्रिया रहा है रिलाइंस में इस तूनिज अभी ले सकते है क्या? आप बताई हो ना रिलाइंस में इस तूनिज ले सकते हो क्या? बता देखिए 265 265 टार्गेट 300 300 का टार्गेट है मार्केट डेफ्ट के निकल के आ रही है अगर एक दिन के चार्ट पे जाएंगे टार्गेट 300 सही है इसे न हो जाएगा इसका टूब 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 टाल दिया है रिलाइंस देखिए रिलाइंस में रुकिए टूब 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 आप एक बोनस स्टॉक यह इन्वेस्टमेंट के लिए इन्वेस्टमेंट के लिए बता देता हूं एक में समय दीजेगा अजे सूदिवे सेंगIA hmm एक टूजेट इंफ्रा एक टूजेट इंफ्रा ले लिए अभी जितने पर चल ला है टार्गेट इसका डबल का ठीक है यह आप कर लीजे इसमें क्या करते हैं अपने इंवेस्ट्मेंट परपस के लिए डाल लिए इना सार और साथ बंटली वीकली और डेली सिकसी से उपर चल रहे सारे मैंने टेलिग्राम में जो लिस्ट दी थी वो कल की छॉक्स थे और उसमें मैंने आपणों को मूमेंट के लिए क्या इसक्टर करने के लिए ठा सारे प्रश्ट प्रश्ट कर लिए कि वास्तों में दे रहा हूं को काम कर रहा है इसलिए मैंने दिया था पांच परसेंट ने इस तोड़ा सा कम मुवमेंट दी बाकि सारे ही ग्रीम में रहें कुछ कम है और कुछ ज्यादा क Therefore, यह सार उसमें से के फूश म Cowork CH कर सकते हैं क्या कि उसमें पॉजिए बना सकते हैं 50 बना मतलब आगे मिस के पानल हम सिर्च का आख आराम से मजंगा tप आ अww आठीफ कर सकते हैं ङर्फ साअ कि यहां जी कि ओलेक्ट रगुपर देखें का सब करता दिया हुआ है यह नहीं है मैं सब मैं भुष धूरा सब्साइब कर ग्राइब शुक्रीब करें फिरेजा तब अपर नहीं में लिए नहीं लिए तब अवावाव सब्सक्राइब बता इसमें 430 पे ख्रदा हुआ है एक सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब क्या इसको खरीदने का इनवेस्टमेंट पर पजे या स्विंग था मेरा लेकिन इसमें मेरा पैसा फचलिया अब अब है तो प्रॉफिट अभी इसमें बारा हजर का ने इस तेरा सो थीस प्थर दाना सब्सक्राइब कर दो अब लोग ऐसा करते हो यहां पर आपने खरीदा उपर खरीदी उपर से नीचे आ गया यहीं करें ना जी तभी आपसे नहीं मिला था नहीं तो अभी नहीं खरीदा अभी आप इसमें क्या मतलब आप मेरे से पूछ रहा है कि इसमें बने रहाना चाहिए या निकल जाना चाहिए ऐसा पूछ बुक कर लेना जी सब्सक्राइब मेरे कासे दसो सयार का लाउस चल ला होगा इसमें कि सब्सक्राइब कर लिए इसमें कि सब्सक्राइब कर लिए कनेक्ट रहिएगा मेरा नमबर होगा या आप लों के पास अभी यह वीडियो जब यूट्यूब पे चला जाएगा तो इसमें नीचे यह स्क्रॉलिंग चलती रहती है इसमें नमबर आता है यह मैं यहां पर लिखी दे रहा हूं नमबर नोट कर लिए इसके लिए इसके अच्छा कि 8 5 818434 सरव से भी आर एच नमबर सेफ कर लीजे डिए इसके रहें इसने आप से अच्छा कि वाइबर है ना इंधा ना कि कहां से लिया था था थोड़ा से यह बीद कोल के बताईए अ कि कहां से लिया था मतलब नहीं समझा था किसी ने शजेस्ट किया था अब जहां पर आपने ट्रेड लिया था आप देखो बुलिंजर बैंड कर गया है तेख रहें वीकली चार्ट पर बुलिंजर बैंड ट्रेप किया है आप देखो यह आपका वीकली चार्ट का ट्रेप है तो मैंनेवर इस ट्रेप है तो यह इस ट्वंटी बाई टूप यह जो लाइन है इसके अंदर यहाने की कोशिश करेगा अब यह जो वीकली ट्रेप जो लगा इसको आके आप डेली पर देख लो थोड़ा सा समझे इस बात को ज्यादा टाइम नहीं लुगा डेली चार्ट पर देखो यह था आपका ट्रेप यहां पर कहीं पर यह आगे जाके फिर देखें अंदर ही आगया देखें दो एक दिन ट्रेप किया दो दिन किया कोई जुरूए ने ट्रेप तो अगले दिन डाउन होगा ऐसा कुछ नहीं है लिकिन मो सपोर्ट ले रहा है अगर यहां पर आपको पता चलेगा डेली चार्ट में पचास का सपोर्ट ले रहा है यहां पर कि और इसका वीकली सपोर्ट कि प्रायर जो इसका एवरेज परसेंटाइल है 20 के ही पास बन रहा है ठीक है और अभी थोड़ा सा बुलिश ही है हाना कि आपने उपर के प्राइस पे उठाया लेकिन यह ट्रेड बुलिश ही है अभी आप इसमें वेट कर लीजिए आएगा य फेंटे का लेगा लिए अगले हफते में मंडे को यहां पर अगली केंड़िल बनी शुरू होगी ठीक है अब इसमें रुकी है आपको ज्याधा ही दिखाया होगा मेरे गया से 15-17 दिखाया ही यहां पर तो अब आप बैठे रही अच्छे से दिखा देगा आपको परिशान नहीं करेगा पस थोड़ा सा बने रहीएगा मेरे साथ बने रहीएगा बातचित करते रहेगा वाटसेप पे या कभी कलासेश करता हो तो उसमें जिससे मेरे ट्रैक में रहे हैं ना कोई मेरे ग्रूप में है या ग्रूप में नहीं है उससे ज्यादा फरक नहीं पड़ता है मुझे अगर आप लोग को लगेगा कि हां मैं आपको एक अलग की बात है लेकिन मैं इस बात को हमेशा थोड़ा सा मैं खौरवड करके चलता हूं कि किसी का लास ना होने का लास और छोटा आपका वीडियो पहले देख लेता तो सर मैं इसको यहां पर अभी जो इगिरा है और यहां एसमसी का जो सपोर्ट लिया है यहां पर मैं किसी का लास होता है ना कोई बात नहीं लेकिन अगर कैश में किसी का लास होता है ना तो मुझे बड़ा ही दुख होता है क्योंकि क्योंकि कैश में मैं जिस तरीके से काम करता हूं या मैं जिस तरीके से लोगों को बताता हूं मैं एक परसेंट की लास प्राविविल्टी पकड़के चलता हूं एक परसेंट ही लास हो सकता है कि यहां पर दिखा रहा है जहां से यह डिवी ट्रैप हुआ और आपका जो एसमसी और किसी के भी पास, मैं यहां पर बता दे रहा हूं, किसी के भी पास, अगर आपको कैश के बारे में जाला जाके देखना है, तो एक वीडियो साथ मैंने डाल के रखा है, यहां पे कैश का, कि कल भी मैंने डाला है, कल भी एक चीज मैंने डाली थी, पता नहीं आप लोग ने कि मैंने जए व alert को देखा सर्ण क क्लास में डालाँ ऑउजार देखा हम एक बहुती स है το मिलटी बाईगर के लिजे था इसमें डाला था ना दो फ्चा vegan में भ्रशाय रकिए, मैंने वाने परशा रखराखियर थी ने यतatelli क्लास श्रीत में डाला था यह देखिए इकल मैं एक क्लास डाली थी कि आप अपने अहां वाट री गिविंग तो यूर नेक्स जनरेशन यूर इन्वेस्टमेंट प्लान लिए यूर है तो यह सब सारी चीह देखा किजी इससे आपको प्रिंसिपल मिलता है कि आप आगे कैसे जा सकते हो और जाहिर से बात है किसी के पास अगर पांच लाख रुपए कैश पड़े हुए हैं पांच लाख दो लाख तीन लाख दस ल एक करोड अगर कोई इन्वेस्टमेंट में इंट्रेस्टेड है तो संपर्थ कर सकता है कि जब पिछले दो साल में 20 रुपए का एकाउंट कि सत्तर रुपए हो सकता है तीन साल में धाई साल के अंदर टू पॉइंट फाइड के अंदर नेर बहुत थी फिप्टी पर्सेंट का रिटर्न है आप भी कर सकते हो से बस थोड़ी सी हैंड होल्डिंग की जरूवत है सिंपल सिंपल बात है कि थोड़ी सी हैंड और cash trading में नुक्सान होने का मतलब क्या कि सही बता रहा हूं थोड़ा सा हो सकता है किसी को गड़बड लगे लेकिन cash trading में नुक्सान होने का मतलब ही होता है कि आप intraday trading material हो ही नहीं क्योंकि cash trading आपको घुसने और निकलने के लिए कम से कम 20-25-25 दिन का time देती है देती है कि नहीं देती है बताएए जे सब आप इसी trade में आप देखो आप यहां घुझ जाओ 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 यहां से कम दो, more than दो महीना हो गया सब, so please, चीजों को समझजिये मेरे मित्र, बिना समझे कल्याण नहीं होने वाला है, मैं ऐसे ही नहीं अपने दिन सा फेदर राते काली करता हूँ, और ऐसे ही नहीं मैं यहां पे पहुँचा हूँ, तो प्लीज इन सब चीजों पर ध्रान दीजिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि आपका लॉस जो है आपके सीखने की फीश से बहुत बड़ा है ये मेरा बहुत ही कैलकुलेटिव इस्टेटमेंट है कैलकुलेट किया हुआ इस्टेटमेंट है सरीए और ये आप लोगों के उपर नहीं कैलकुलेट हुआ है ये मेरे उपर कैलकुलेट हुआ है कि मेरा जो लॉस है ना वो मेरी लर्निंग के फीश से बहुत बड़ा है और इसका बड़ाई psychological effect है मैंने किसी वीडियो के thumbnail में भी लिख दिया था आपका loss जो है आपकी सीखने के फिर से बहुत बढ़ा है तो सीख लीजिए पहले कह रहे हैं सीख लीजिए मेरे से मत सीखे किसी और ही सीखे लेकिन सीखिए गुरू एक ही पकड़के चलिए आज ये गुरू अगले दिन गुरू घंटाब पिर उसके दिन वो गुरू फिर वो गुरू फिर वो गुरू गुरू बदलने से आपको ज्यान नहीं मिलेगा जब तक एक जिगहां इस्टिक नहीं होंगे तब तक ज्यान नहीं मिलेगा जब तक एक स्ट्रजी को हजार बार ट्रेट नहीं करेंगे तब तक नहीं हो पाएगा जब तक एक पैटरन को सब बार प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक नहीं हो पाएगा का मैंने इसी लिएव ने फोड़ा सा कम एक्टिव रहा तो क्ट्रिव क्यों की मेरे और भूस सारे काम चलना है बास्के ट्रेटिक प्लकाएग डुनिया भर के्में का में एक साथ चला के रखकां मैं करने वाला ला मैं आपको सही बताओं मैं करने वाला अकेला ही हुँ मैं क्या क्या करूंगा सर लोगों को इतना सारा सब कुछ बता के रखा आएगी 15 मिनट के चार्ट पे धड़ा-धड़ पकड़ो ट्रेड कोड़ा सा रिस्क लो बड़ा सा प्रॉफिट लो कहां कोई दिक्कता आ रहे किये कोई समस्ता ही नहीं बात को कोई नहीं समस्ता फिर मैं वहीं बोल ला हूं कल की हिस्ट्री रिपीट नीचे उपर कि बनाओ ना ड्रेड़ कि 19250 के सी में आज आज भी था मैं 19250 के सी में आज भी था मैं कि देखे चपर फाड़के देखे गया है आज एक सो बयासी से 236 पर फाड़के देखे गया है कल का लगा हुआ था आप्शन वहीं आप्शन आज भी मैंने ट्रेड कर दिया कल भी यह ट्रेड किया था तो आपको चीजों को समझना पड़ेगा सर बिना समझे तो आपका कल्याण हो नहीं वाला नहीं आप मेरे को नहीं आप जाके पर लगाल पर आपने यहां पर नहीं पकड़ा आप मेरे से वी यादा आपके पास ट्रेडिंग नॉलेज एकदम मेरे से भी कम आपके पास बीस के ऊपर आया यहां पर पकड़ो 207 पर पकड़ो, यहां पर पकड़ो, कोई ATM वाला कॉल ले लेते हैं, जिसमें आप लोग अक्सर काम करते हैं, मैं तो अक्सर ATM में ही काम करता हूँ, ATM क्या बनता है यहां पर, ATM बनता है, 19,400, 19,400 पकड़ देते हैं सकते, 19,400, देखिए, आया यहां पर, 20 के उपर आया, 20 के उपर आके टिक गया, यहीं पर ट्रेड ले लो, 52 रुपए का था, स्टॉप लॉस था आपका नियर बाउट 45 रुपए, 52 रुपए से कहां गया है सर, यहीं दो केंडल पकड़ दो, 70 रुपए गया है, 20 पॉइंट मिल गये, 20 गुड़े 50, 1000 रुपए मिल गये सर, और बताओ, एक दिन में 50, 52 रुपए का स्टॉप है, तो 52, 25, 25 रुपए लगा के, आपने 1000 रुपए निकाल लिये, कितना रुपए बैठा सर, कल्कुलेट कर दे, आपने 1000 रुपए या निकाला, डिवाड़े बाइड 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 पत्चिस सो, आप यह मत देखो न, आपने कितना अमाउंड निकाला, आप यह देखो कि, प्रॉफिट परसेंटेज आपका कितना निकला सर, आप यह देखो, आप हमेशा संतुस्रा होगे, मतलब आप क्या चाह रहे हों कि, मतलब पत्चीस रुपए लगा कि पत्चीस रार निकालने, ऐसा तो नहीं होता, ऐसा तो होता है, नहीं, लौट साइज बढ़ा दोगे तो वही चीज़े, अब एक चीज और देखो, कोई नहीं बताने वाला सर, कहीं पर भी जा लो, इतना टाइम तो कोई आपको देगा ही नहीं, लिख कर देता हो, कहीं पर भी जाके आजमा, और जो देता हो, उसका नाम मेरे को मैसेज कर देखो, 24 रुपय वाला देखे, 20 यार 200, 24 रुपय वाला सप्टेम्बर, 20 यार 200 सप्टेम्बर, अगर कल मार्केट इसके उपर क्लोज हो गया, तो इस टॉप लॉस क्या होगा, इसमें यहीं तो होगा, 25 रुपय, बोलिए, होगा की नहीं होगा, अरे बोलो महाराज, चले हो क्या कर दो, जी सर, यह सब सारी चीज़ें सर, सीखे इसको, कितनी सारी चीज़ें रखें यूट्यूब में, कि अगर आप सट्रेडे संडे बैट के सारे वीडियो जी देखनो ना, फिर आपको ट्रेडिंग में कुछ करने की जुरूरत नहीं, हाँ, उसके बाद लगता है, कि आपको मुझसे या किसी और से सीखना चाहिए, तब कितने लोगों के फून आते हैं सर, तो मैं अनिकेद को फारवर्ड करवा देता हूं, कर लो उससे बात, क्योंकि वो लोग बात ऐसे करते हैं, कि मैं क्या बता हूं, ऐसा बात करते हैं, उनको केवल कोर्स चाहिए, उनको लर्निंग से नहीं मतला है, उनको कोचिंग से नहीं अपने सबकिशनल कुछ नहीं नहीं है नहीं बता सकता लेकिन इतनी चीजप स्प्रूंग इस प्री के यह बता देता हूं आपको खूजना भी नहीं पड़ता कैश में आरी अप्चिनिंफ्टी मिला था कि नहीं कोई कि नहीं मिला था वोलो जी बोलो बोलो अब देखो बेंक निक्री पी देख जे और इस्ट्रड जी एक है बगवान एक है स्ट्रड जी इसे गारड गारड इस कोर्ड जिस तो एक पाने की कोशिश करोगे तब आपको प्रकृति भी आपको उससे मिलाने की कोशिश करेगी यह साहरुप खान साहब ने बोला है ओम सांतियों में मूवी उभी देखा कीजिए थोड़ा सा दिवाग चलेगा इतनी सिद्दत से मुझे मैंने तुम्हें पाने की कोशिश किये जर्रे जर्रे ने मुझे तुम से मिलाने के साथ इसकी एक बिना मुवी देखे कल्यार नहीं है ना इसे में इसे में है इसे में उसके ओपर कर सकते हैं इंट्राडे के लिए आप मेरे से कंफर्मेशन क्यों ले रहा हुए आप इसको बैक टेस्ट करो ना 30 मिनट पर इस एक-दो दिन से सई करेक्ट वाए कि आप इसको बैक टेस्ट करो फिए आदमी क्यों लाया ज़ैबimportant को इखत जी सवी होटस्य आप झेंवीं से अधिन मतलब बकवास कर रहा है या सही बोलना है यह टेस्ट करो आगा सिंपल सिंपल ज्यादा कुछ नहीं करना बस इतना ही आपको ज्यादा कुछ करना ही नहीं सिंपल सिंपल यही करना है यह आदमी जूट बोला है सही एक दम सही सर यह देड़ महीने से इसी पर काम कर रहा है वही मैं कहा रहा हूंगा साहब आपको करना है नहीं है अब कल मैंने कल मेरे पास एक फोन आया था कि यह है कि क्यों नेति आ था अफंदा अब आ कि फटक पर्टे आपस करते हैं ऐसा है वैसा है राव कर आध मार्किइस अगम का है संपर मार्कट में आज मार्केशा और है अंकर ठीक है काम करेंगे आपके साथ अंकर कितनी फीस है कह सर महीने में एक महीने का हमारा जो चार्ज़ है दो हजार रुपया है हम आपको कॉल और पूट देंगे अंकर ठीक है जी बैया जी अब वह उसकी रोजी रोटी तो मैं क्या बोलू लेकिन अब रोजी रोटी तो मतलों यह थोड़े कि मैं रोजी और रोटी दोनों को पकड़ लूँ अरे मेरे पास भी कुछ है कैसर आप क्य करते हैं कितना क्या प्याइब पचास है तो इसी में आगे पीछे करते हैं इतने लोग मेरे साथ जुड़े हैं यह वह आज वी उसकी कॉल आई थी मेरे पास वाट्सप पे मैसेज आया था आज का यह ले लीजे मार्केट जा रहा था बाई में बाबु कॉल दे रहा है पू कि आप इस तरीके से कर सकते हैं आप आप किसी ने कहा कि भाइंग निप्टी का फ़ला आप्शन पुट बाई कर लो आप देख रहे हो कि पचास की मुविंग एवरेज की ऊपर नाच रही है कैसे बाई कर लो भाई कुब बना रहा है तो तो कॉल पुट वाले जो पीमस वा आप दंदा प्रोक्रेशन उसकी हमेशा रिस्पेक्ट है लेकिन कॉल पुट तो सही दो कॉल पुट तो क्लियर दो आप बोलो ना पचास की मुविंग अवरेज की ऊपर बाई कर लेना उसके नीचे का से टा देना अच्छी है कॉल पुट लेगा आप भी लोग है मैं भी ल बना गए मामला मनुद जी हमारे बोल देते हैं अर कॉल दिया या पॉट इसका हुलार कन्फ्यूजन मनुजी कुछ और देख रहे हैं रभिंदर जी कुछ और लालवानी साहां कुछ और देख नहीं मेरे भी उसे सहमत में तो मुझे अच्छा लगता है अच्छा यह लगत है क्यों सकता है है काया कुल मेरा आशन पर्सेटायल क्या बोला था मेरा आशन नहीं काम किया निंटी गई इसे πολंसेंट लेकिंगे नहीखी पर ने काम किया'm एक इसीलिए मैंले के चला गया अ ह७ी मेरा इसको काट अधर अधर को को मैंने उसको काटा फिर यहां से मैंने साम को पोजिशन बना दी थी चलो लेकर मैंने आप लोग इसलिए नहीं दिया कि बढ़िया तो आप लोग इतनी गालिया दोगे कि लॉस्ट करवा दिये ऐसा हो गया वैसा हो इसलिए हैज में जा है जो पकड़के बैठा होगा उसको बीना समझे कल्यार नहीं ओने नहीं और अगर आपको कोई कहता है कि हो जाएगा तो सिंपन सिंपन जान लीजेगा कि वह आपको निपट बेवकूप 100% शुद्ध बेवकूप बना रहा है और आपको अपने सही रास्ते से हटा रहा है यह बात ध्यान रखिए ठीक है इसी की साथ हम अपनी वाणी को भी राम देते हैं आपके उपर आपके माता और गुरुजनों भागवान का अशिवाद बना रहे जै हिंद जै भारत बाकि कोई क्वेरी होगी तो नम्मर के पून करें धन्यवाद जाए थैंक यू साथ ओके साथ